नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल देशी_Agriculture में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन में आपको खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे कब नहीं करना चाहिए। नहीं करना चाहिए मतलब आपको सोयाबीन कितना बड़ा हो जाए तब उसमें स्प्रे नहीं करना चाहिए, और कौन सी स्थिति हो जाए मतलब खरपतवार की तब उसमें आपको उसका स्प्रे नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसका स्प्रे करते हो तो फिर आपकी सोयाबीन की फसल सूख सकती है। तो दोस्तों इसके बारे में हम पूरी डिटेल के साथ इसके बारे में हम बात करेंगे वीडियो में आगे। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देखे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों आप, आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये जो सोयाबीन की फसल है यह है तिरानवे जीरो पाँच वेराइटी, और इसकी बुआई की गई थी उनतीस उन्नीस जून को, और आज की डेट है ट्वेंटी, आज की डेट जो आपको पता ही होगा। तो एक महीने और चार पाँच दिन की यह फसल हो चुकी है। अब हम बात करते हैं कि इसमें खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे कब नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यह होती है कि सोयाबीन की फसल एक महीने से ऊपर होने के बाद उसकी फूलावस्था बनने लग जाती है। दोस्तों बात करें तो ये सोयाबीन देख सकते हैं आप, तो इसमें इसमें फूल आ गया है, फर्स्ट का फूल आ गया है। तो दोस्तों इस समय पर अगर आप इसमें खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे करते हो तो दोस्तों आप इस बात को जानते हो कि सोयाबीन में जो दवाओं का स्प्रे करते हैं तो उससे सोयाबीन को हल्का सा झटका लगता है, सोयाबीन उसमें दो चार दिन पीछे रह जाता है। तो दोस्तों अगर आप फूलावस्था में खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे करते हो और आपकी सोयाबीन की ग्रोथ रुक जाती है चार पाँच दिन के लिए, तो दोस्तों जो फूल बनने चाहिए सोयाबीन में वो बन नहीं पाते हैं, जिससे आपके उत्पादन में बहुत कमी आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों इसका मतलब अगर आपकी ऐसी स्थिति हो जाए तो आप और आप अगर आपकी खरपतवार भी बड़ा हो जाए तो आपको क्या करना है कि बाड़े के मजदूर लाकर खरपतवार को एकदम मतलब खरपतवार को उखाड़ देना। जैसे कि ये खरपतवार है तो इसको यहाँ से पाड़ दिया और इसको भी पाड़ लिया, तो इस प्रकार से आपको खरपतवार नियंत्रण करना है अगर ज़्यादा है तो। और दोस्तों बात करें कि आपको और एक दूसरी कंडीशन है कि आपको खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे कब नहीं करना चाहिए। अगर आपकी फसल एक महीने से छोटी है, बीस पच्चीस दिन की भी फसल है और उसकी फुलावस्था नहीं आ रही है, फिर भी आपको उसमें इल्लियों का स्प्रे नहीं करना चाहिए। एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें आपको वो खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे नहीं करना चाहिए। वो कब होती है कि वो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ एक प्रैक्टिकल के तौर पर, जैसे कि आपको बारिश नहीं आ रही है तो आपकी फसल में एकदम पर्याप्त नमी मौजूद नहीं है, तो आपको उस टाइम पे खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे नहीं करना चाहिए। जैसे कि मैं बताऊं तो ये अभी नमी बिल्कुल भी नमी मौजूद नहीं है, हल्की नमी मौजूद है इसमें और ये पूरी तरह से सूखी हुई है मिट्टी। तो इस इस टाइम पे अगर हम खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे करते हो तो खरपतवार नहीं सूखता, बल्कि सोयाबीन की फसल होती है वो सूखने का चांस रहता है।
क्योंकि दोस्तों जो ये खरपतवार नाशक दवाएँ होती हैं तो ये दो प्रकार से काम करती है। इसमें सोयाबीन की फसल में भी नमी मौजूद होनी चाहिए और खरपतवार में भी। अगर खरपतवार में नमी मौजूद रही तो खरपतवार तो सूख जाएगा और सोयाबीन में नमी मौजूद रही तो सोयाबीन के कुछ भी मतलब ज़्यादा प्रभाव इस पर नहीं पड़ेगा। और दोस्तों दूसरे केस में देखें तो मतलब कि अगर आप इसमें नमी नहीं हुई तो, तो एक तो खरपतवार नहीं सूखेगा और एक आपका सोयाबीन बिल्कुल सूख जाएगा। बहुत बहुत किसानों के साथ ऐसा होता है कि वो खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे करते हैं, जब उसमें खेत में नमी मौजूद नहीं होती है तो फिर वो बोलते हैं कि हमारे सोयाबीन की फसल सूख गई। तो दोस्तों मैं बता रहा हूँ कि आपको खेत में पर्याप्त नमी मौजूद होना चाहिए, ये आपको देख लेना है। और दोस्तों तीसरी बात करें हम आपको कब नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों आपके सोयाबीन में जो खरपतवार होता है वो ज़्यादा बड़ा हो जाए तो उस उस पर मतलब खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे नहीं करना चाहिए। ज़्यादा बड़ा मतलब कि वो पाँच सात आठ पत्तियों का हो जाए, कोई सा भी खरपतवार हो, चौड़ी या सकरी पत्तियों का, उसको अगर सात आठ पत्तियों का हो गया तो आपको उसमें खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे नहीं करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो कंपनियां होती हैं तो कंपनियों के द्वारा, सभी कंपनियों के द्वारा एक ही बात कही जाती है कि तीन से पाँच पत्तियों के खरपतवार को ही ये दवाइयाँ मतलब उन पर काम करती हैं। उसके अलावा खरपतवार ज़्यादा बड़ा हो जाए तो आपके उसमें मतलब कि दवाएँ काम नहीं करती हैं। तो दोस्तों इन तीन बातों का आपको ध्यान रखना है सोयाबीन में खरपतवार नाशक दवाओं का स्प्रे करते समय। एक तो आपके फसल ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, यानी कि फूलावस्था नहीं होनी चाहिए, और एक आपको उसमें मतलब पर्याप्त नमी मौजूद होनी चाहिए, और तीसरा खरपतवार ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।